हेलो साथ यू, गुड मॉर्निंग, स्वागत हैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल डाउटनट पर कैसे हैं मेरे सभी साथ ही एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे जैसा कि मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ हमारा ऑक्टूबर मन्त चल रहा है और इस पूरे वीक में ऑक्टूबर को हम खतम कर लेंगे मतलब आप लोगों का जो करंट अफेर का रिविजन है जो आपके आने वाले पृतिये के एक्जाम चाहे वो यूपीट सूपर टेट हो या फिर के वीएस हो धीटर पलेस भी हो या कोई भी अन्य एक्जाम से सी जी डी रेलवे या कोई भी जहां जहां पर करंट अफेर दोनों classes देखनी होंगी इसके अलावा आपको current affair कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना daily current affair में और ना आप लोगों को मेरे दोस्तो जो हमारा revision round है इसके लिए आप लोगों का दोनों की दोनों classes more than enough हैं तो कैसे हैं मेरे सभी साथ ही एक बार comment box में comment करके बता देंगे मुझे और उसके बाद आज की चीजों को हम यहाँ पर discuss करते हैं दोस्तो तो चलिएगा सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर बता दू कि अभी हाल ही में हमने मेरे दोस्तो कौन सी company को जो महारतना का status दिया है तो मैंने थोड़े दिन पहले आप लोगों को बताया था जो company आप लोगों की तीन सालों तक लगातार पांच हजार करोड रुपे का turn over दे देती है उसको महारतना का status प्राप्त हो जाता है तो जब हम महारतना की बात करेंगे साथियो तो हमारी जो power finance corporation थी इसको मेरे दोस्तों महारतना का आप लोगों का दरजा दिया गया था ठीक मतलब जो December है वो minimum है उसके बाद कभी भी दोस्त हो सकती है ऐसा कुछ मतलब जो है confirm वाली डेट भी मतलब बता नहीं सकते क्योंकि ऐसा कुछ उपर से कोई hint नहीं है कोई notification नहीं है बट minimum मान के चलो December last time लोग ठीक है मोहित वर्मा और बिट्टु मीना आर्यन हार्दिक अगला question क्या था एलेक्जेंडर इसके लेने वर्ग मैंने आपको कल भी पढ़ाया था इनके बारे में सुभा वाले session में तो एलेक्जेंडर इसके लेने वर्ग को किस देश का नया Chancellor न्यूट किया गया है तो ये जो नए Chancellor आप लोगों के हैं Austria के हैं देखो आपको ना एक पता है क्या बनना है आपको बनना है जैसे हमारे आर्मी के जवान रहते हैं आर्मी के जवान अब देखो आर्मी के जवान सीमा पर खड़े हैं ठीक है आर्मी के जवान जो है सीमा पर खड़े हैं और जब सीमा पर खड़े हैं तो उनको क्या है उनको मेरे दोस्तों ये है कि भाई कभी भी जो पाकिस्तान है वो इधर उधर से गोलावारी कर देगा तो वो हमेशा तैयार है ऐसा तो नहीं है कि पाकिस्तान बोलता है कि मैं पड़सों को गोलावारी करूँगा ज़रा तैयार रहना तो ऐसा तो नहीं होता आप लोगों का ठीक है तो आप लोग यहाँ पर आपको वैसे ही बनना है पेपर आज हो जाए दस दिन बाद हो जाए बीस दिन बाद हो जाए पहला कोशन आपका आपने आप से है कि क्या मेरी तयारी पूरी है क्या मुझे सब कुछ आ गया है नहीं तो पहले मैं उसको प्रिपेर करता हूं अभी जो एक्जाम deterior टापके और हमारे हाथ में नहीं है उस पर हम छोड़ देंगे ठीक है तो उसके बारे में अपना ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे चलिएगा तो ये है दोस्तों और जब हम औस्ट्रिया की बात करते हैं तो औस्ट्रिया आप लोगों का जाएगा वियना अच्छा एक और बात यहां पर बता देना चाहता हूँ भारत ने रोड इंफ्राइस्ट्रक्चर को सही करने के लिए रोड इंफ्राइस्ट्रक्चर को सही करने के लिए ऑस्ट्रिया के साथ में समझोता किया है ठीक है इंडिया का जो ऑस्ट्रिया के साथ में समझोता है वो क्या है रोड इ ग्लोबल ड्रग पॉलेसी इंडेक्स बताया था मैंने आपको ग्लोबल ड्रग पॉलेसी इंडेक्स मैंने आपको बताया था तो ये जो आप लोगों का ग्लोबल ड्रग पॉलेसी इंडेक्स है इसमें दोस्तो भारत की जो रहेंगे वो अठारा है और टॉप की कंट्री कौन ह नौर्वे है टॉप की कंट्री कौन है नौर्वे है याद रखेंगे दोस्तों ये क्या है डेनमार्क इसकी कैपिटल है कोपेहन गन क्या है कोपेहन गन इसकी कैपिटल है और जो कोपेहन गन इसकी कैपिटल है ये सेफ सिटी इंडेक्स में नंबर वन है आप लोगों की इसको आप लोगों ने ध्यान रखना है अगला कोशन आ जाएगा energy efficiency जो हमारा services limited है आप लोगों ने बहुत बार EESL का नाम सुना होगा EESL energy efficient services limited उसके साथ यो नए CEO कौन है तो यहाँ पर हमें क्या करना है देखो ध्यान से समझेगा मैं यहाँ पर आप लोगों का जो है इसको eliminate जो अमित खरे है यह advisor है मेरे दोस्तो सलहकार है किसके प्रधान मंत्री मोदी के प्रधान मंत्री मोदी के सलहकार है जो अरुन मिश्रा है ना यह NHRC के chairman है National Human Rights Commission के और अगर हम बात करेंगे ओके सर प्लीज ओल क्लास की playlist बना दे ओके नौमी सुर्या जी अगर playlist नहीं है तो आज update हो जाएगी मैं बोल दूंगा ठीके थैंक्यू आपके feedback के लिए दोस्तो रजनीस कुमार जो है जिनोंने SBI के पूर्व chairman है SBI के पूर्व chairman है अभी current में जो है HSBC ACI के मेरे दोस्तो independent director है याद रखेगा तो बचे कोन ER सेख तो जो हमारे ER सेख है वो मेरे दोस्तो हमारे यहाँ पर बनेंगे ER सेख नहीं यहाँ पर हमारे ER सेख भी नहीं बनेंगे सुनियेगा ध्यान से ठीक है हमारे ER सेख भी नहीं बनेंगे यह ordinance में जाएंगे किसमें जाएंगे और डिनेंस में जाएंगे दोस्तों भी हाँ पर एक बंदा और है अरुन कुमार मिश्रा अब ये अरुन कुमार मिश्रा NHRC के अध्यक्ष है National Human Rights Commission लेकिन एक और दूसरा बंदा है जिसका नाम है अरुन कुमार मिश्रा हटा देंगे अरुन कुमार है मिश्रा हटा देंगे तो एक दूसरा बंदा है वो option आप लोगों के उपर नीचे हो गए तो जो अरुन कुमार है वो आप लोगों के हैं कौन है अरुन कुमार है ठीक है अरुन कुमार है याद रखेंगे ठीक है और ये वाला जो NHRC वाले हैं ये अलग हैं दोनों अलग है ठीक है चलिएगा आगे चलेंगे ERC जो है जो आपका ordinance direct rate है ना उसके बने है ठीक है दोस्तो PM मोदी के सलहकार के रूप में कौन है तो PM मोदी के सलहकार अभी-भी हमने कर लिया तो PM मोदी के जो सलहकार है उनका नाम है अमित खरे क्या नाम है अमित खरे उनका नाम है जो प्रधान मंत्री मोदी के सलाकार है ये चीज आपको मार कर लेनी है इस कोशन को important बना लीजिएगा ठीक है एक्जाम के point of view से काफी important है अभी हम संजे भारगप पे भी आएंगे ठीक है संजे भारगप को अभी हम एलेन मस्क से relate करेंगे आगे चलते हैं ठीक है चलियेगा उसके बाद है उतकरश्ता के लिए 22 लाल भादुर सास्त्तरी रास्ते पुरुषकार किसे दिया गया तो जो 22 लाल भादुर सास्तरी पुरुषकार है मेरे दोस्तों वो किसको दिया गया है तो वो दिया गया है रंदीप गुलेरिया को रंदीप गुलेरिया कौन है सरजी एमस के डाइरेक्टर है ये कौन है एमस के डाइरेक्टर है और इनकी एक किताब है तिल वी विन इनकी एक बुक का नाम है दोस्तो ठीक है जब हम बलराम भारगव की बात करते हैं तो आप सभी को पता है, ICMR के हैं, जब मनसुख मंडाविया की बात करेंगे, तो ये हमारे Health Minister है, और दोस्तो सोमा मंडल जो है, वो हमाली Steel Authority of India Limited की Head है, ये बात आपको पता होनी चाहिए, Junior World Cup Rifle Pistol Shotgun Medal Tally में, मेरे दोस्तों, जो हमारा Junior World, जो हमारी क्या कहते है, Championship Pistol Medal Tally है, तो ये कहा हुई थी, तो सबसे पहले तो ये event देखिएगा, हुआ कहा था, ये हुआ था पेरू में, और पेरू की Capital है, लीमा, ठीक है, तो ये हमारा World Championship जो हुई थी, ये पेरू में हुई थ और पेरू की Capital है, लीमा आप लोगों की, इसमें दोस्तों, टॉपर था, अपना प्यारा भारत, और सेकिंड नंबर पर कौन था, यहाँ पर, मेरे दोस्तों, अमेरिका था, ठीक है, इस वाली पृतियोगिता में, जो हमारी मेरे दोस्तों, मनू बाकर है, जो मनू बाकर है, उन्होंने टोटल, पांच मेडल को जीता था, यह भी ध्यान रखेंगे, ठीक है, तो पेरू में हुई थी, जूनियर वर्ल्ड चैंपियंशिप, इंडिया मेरे दोस्तों, यहाँ पर क्या है, सबसे जादा मेडल टैली, 43 मेडल बिलकुल, पहले नंबर पर था, गोतम अडा अडानी का नाम आप सभी ने सुना है, तो गोतम अडानी ने जैपुर अंतरास्ती हवाई अडा, जैपुर अंतरास्ती हवाई अडा की जिम्मेदारी समाली है, तो यह जिम्मेदारी समाली है, कितने सालों के लिए, तो यह जिम्मेदारी समाली है, पचास सालों के लिए, क मंत्राले है जो हमारी civil aviation ministry है नागरी कुढ़न मंत्राले है उन्होंने major airport का दरजा दिया है major airport का दरजा दिया है किसको श्री नगर airport को ये बात आपको ध्यान में रखनी है ठीक है और दोस्तों अगर हम बात करेंगे तो श्री नगर को आप लोगों का जो यूनेसको है ना हमार UNESCO उसने मेरे दोस्तों क्या दिया है Creative City Network में शामिल कर लिया है जो स्रीनगर है वो UNESCO के Creative City Network में भी शामिल हुआ है कोई पूछने लगा कि जो जैपूर है वो Creative City Network में कब सामिल हुआ था तो जैपूर 2015 में हुआ था UNESCO ने स्रीनगर को 2021 किस कैटागरी में दोस्तों Craft and Folk कैटागरी में Craft and Folk कैटागरी में किया है आप लोगों का अर्थात शिल्प और लोग कैटागरी में किया है याद रखिएगा ठीक है चलिएगा तो यह सारी चीज़े हैं आप लोगों की यहाँ पर कोई doubt है तो मुझे आप लोग बता सकते हैं एक एक चीज़ को आपको बड़ा तसल्ली से सारी चीज़े अराम से मैं यहाँ पर आप लोगों को बता रहा हूँ सारी चीज़े किलियर हैं कमेंट में कमेंट भी करते रहिएगा ठीक है अगला कोश्चन है भारत के लिए दो हजार इकिस State of the Education Report SOER No Teacher No Class किस संगठन द्वारा लॉंच किया गया है दोस्तों भारत के लिए एक रिपोर्ट जारी की थी और उस रिपोर्ट को नाम था SOER मेरे दोस्तों यह क्या है State of Education Report 2021 ठीक है State of Education Report 2021 आप लोगों की जो कितने पैरामीटर पे थी 10 पैरामीटर पे थी मतलब इसके 10 पैरामीटर थे 10 objective थे जिन पर यह रिपोर्ट थी इसको जारी करने वाला कौन है UNESCO जारी करने वाला है ठीक है UNESCO ने इसको जारी किया था याद रखेंगे दोस्तों Microsoft India है यह तो Microsoft के जो CEO है उनका नाम है सत्य नडेला याद होगा आप सभी लोगों को नीती आयोग के वाइस चेर्मेन का नाम है राजीव कुमार साथियो ठीक है और Ministry of Education में कौन है Ministry of Education में आप लोगों के धर्मेंदर परधान है और आज 11 नवंबर है आज 11 नवंबर है तो 11 नवंबर को मनाते है National Education Day मौलाना अबदुलकलामाजाद का बर्थडे मनाते है ठीक है चलिएगा किस दिन को आप दा न्यूनी करण के लिए अंतरास्टिय दिवस मनाया जाता है तो जब भी हम पूछेंगे आप दा न्यूनी करण का जो अंतरास्टिय दिवस है ये कब मनाया जाता है तो आप लोग बोल देना 13 अक्टूबर को आप दा न्यूनी करण का मेरे दोस्तों ये क्या है दिवस है 13 अक्टूबर 11 अक्टूबर को क्या है Girl Child Day क्या है Girl Child Day जो है ये 11 October को मनाया जाता है International Day of Girl Child ठीक है 12 October को हमें गठिया हो जाता है गठिया दिवस मेरे दोस्तों 12 October को है और E-Waste Day आप लोगों का जो E-Waste Day है या World Standard Day है World Standard Day ये भी सातियों आप लोगों का जो है 14 October को मनाया जाता है ठीक है अगला किस राज्ये ने क्लास 9 से 12 में पढ़ने वाले अपने स्कूली बच्चों के लिए देश के मेंटर कारेकरम शुरू किया है तो देश के मेंटर कारेकरम जो शुरू किया है वो दिल्ली ने किया है औ इसके ब्रांड एमबेस्डर है सोनू सूध कोने साथ यह सूनू सूध इसके ब्रांड एमबेस्डर है और साथी के साथ में आपको बता दू आगर कोई आप से पूछ रहे गा anti open anti open मेरे दोस्तो burning campaign ये कहां का है दिल्ली का है ये campaign दिल्ली का है और दोस्तो अगर आप से पूछा जाएगा shramik मेरे दोस्तो जो shramik आप लोगों का मेरे साथियो क्या है एक अगर आप से बात करेंगे तो आज ही हमने एक shramik योजना shramik portal shramik मेरे दोस्तो जो किसके लिए construction worker के लिए किसके लिए construction worker के लिए ठीक है तो दोस्तो ये जो आप लोगों का है जो shramik योजना है वो construction worker के लिए दिल्ली में शुरू की गई है उनको सभी government जो schemes है उनके बारे में जागरुख किया जाएगा दोस्तो अगर आपसे पूछा जाएगा दस हफ़ते ठीक है मेरे दोस्तो दस हफ़ते दस दिन दस बजे आप लोगों का दस हफ़ते दस बजे ठीक है आप लोगों का क्या था वो एक एक एक्जेक्ट में अभी माइंड से उतर रहा है कि 10 अफ्ते 10 बजे 10 दिन आप लोगों का क्या है साथियो एक केंपेन है डेंगू से लड़ाई के लिए दिल्ली का एक है happiness curriculum क्या है एक है happiness curriculum तो happiness curriculum जो है वो भी दिल्ली का ही है red light on guardy of ये भी दिल्ली का ही है चलिएगा दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा नेदू मदी बेणू जिनका हाली में निधन हो गया किस भारते फिल्म उध्योग के एक अभीनेता थे तो दोस्तों जो नेदू मदी बेणू है इनका क्या हो गया निधन हो गया ये कौन से थे मलियालम के थे साथियो मलियालम ठीक है तो अगर आपसे पूछा जाएगा नेदू मुदि बिणू जिनका निधन हो गया वो मलियालम के थे किसके थे मलियालम के थे अगला कोश्चन है साथियो प्रधान मंत्री मोदी ने हाली में भारत की रास्टे मानवाधिकार आयोग तो जो हमारा एन एच आरसी है नेशनल हुम अगर हम उनके बारे में चर्चा करेंगे उनके बारे में बात करेंगे तो इस बार इनोंने 26 वे नंबर का उद्गाटन दिवस है वो किया है तो इसके अध्यक्ष कोन है आरुन कुमार मिश्रा क्या नाम है आरुन कुमार मिश्रा थोड़ी देर पहले भी मैंने बताया था तो याद रखेंगे ठीक है दोस्तो जो हमारे HL दट्टू थे ये 42 वे नंबर के C.G.I. थे 42 के बाद क्या आता है 43 आता है तो 43 वे नंबर के जो C.G.I. थे उनका नाम था जो CGI थे उनका नाम था जगदी सिंक हेयर और 45 वे नंबर के जो CGI थे हमारे Chief Justice of India उनका था दीपक मिश्रा और जो 46 वे नंबर के थे आप लोगों के रंजन गगोई और 47 वे नंबर के जो थे सरदर्विंद बोबड़े और अभी 48 वे नंबर के हैं जो भी करंटली है उनका नाम N.V. रमना है तो ये Chief Justice of India थे जो मैंने आपको बताए 42 से पहले भी आपको मालूम होगा राजेंदर मलोधा उनसे पहले 57 सिवम अलतमस कबीर ये सब आप लोगों के थी ठीक है एके गोयल है मेरे दोस्तों आज गला थोड़ा सा मतलब खराब है जो एके गोयल है ये हमारे कि किसके है National Green Tribunal के ठीक है और Justice विकरमजीत सेन किसके है अभी जो हमारा Broadcasting Digital Body है उसके अद्यक्स है विकरमजीत सेन और World Human Rights Day कब मनाया जाता है तो ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को मार कर लोगे अगला question है under 17 महिला विश्वकप 2022 के लिए आधिकारिक सुभंकर का नाम क्या है तो under 17 महिला विश्वकप 2022 के लिए जो आधिकारिक सुभंकर है उसका नाम क्या है तो सबसे पहले जो under 17 महिला विश्वकप होगा आप लोगों का ठीके साथियो इसका जो आधिकारिक सुभंकर है अगर मैं इसके बारे में चर्चा करूँगा तो ये है इभा क्या है दोस्तो इभा और ये आप लोगों का इंडिया में होगा कहा होगा इंडिया में होगा याद रख लेना ठीक है important है अगला question है साथ यो सरदार बल्विंदर सिंग नकई सरदार बल्विंदर सिंग नकई का निधन हो गया और अगर बल्विंदर सिंग नकई नहीं लिखाएगा तो ये लिखाएगा BS नकई तो जो आप लोगों का BS नकई का निधन हो गया, ये दोस्तों कहा के थे, ये हमारे मेरे साथियों ifco के थे, किस के थे ifco के थे, ये चीज आपको ध्यान में रखना, हाँ, जिसका मतलब सेरनी है, एशियन सेरनी से उसका मतलब जो है आप लोगों का लिंक है ठीक है तो इफकों के कौन थे बी-ेस न कई थे याद रखेंगे दोस्तो आपदा नियुनी करन के लिए जो अंतरास्ते दिवस था वो कब मनाया जाता है और उसकी थीम क्या है तो जब हम आपदा नियुनी करन के लिए लडाई लडएंगे तो ये हैं आप लोगों का 13 मेरे दोस्तों क्या है October ठीक हैं और इस बार की theme क्या थी आप लोगों की International Cooperation for developing countries to reduce their disaster risk and disaster losses ठीक हैं मतलब इस बार क्या है जो हमारा आपदा न्यूनी करण के लिए मतलब जो आप देखते हो ना कई बार national disaster आ जाती है और उसमें आप लोगों का जो है कई बार हमें उसके लिए क्या-क्या सटी कुपाएं हैं उन सभी को करने के लिए जो International Cooperation for developing countries ठीक है to reduce their disaster risk and disaster losses ये आप लोगों की theme थी अर साथ theme में जो बात हो रही है disaster risk को कम करने की और जो disaster loss है उसको कम करने की बात यहाँ पर हो रही है याद रखेगा ठीक है चलिए दोस्तों ये क्या है फीफा में जो अगर हम बात करेंगे फीफा अंडर 17 महिला विश्वप की मेजबानी कोन करेगा तो अभी तो मैंने आपको बताया है कोन करेगा अपना प्यारा भारत करेगा ठीक है अपना प्यारा भारत करेगा जबकि कतर जो है 2022 में जो football का main world cup है वो ठीक है अचा कुछ बच्चे पीडियेफ के लिए जरूर कह रहे होंगे कि सर पीडियेफ दे दे ना तो दोस्त पीडियेफ तुमें डाल ही रहूं डेली के डेली बाकी आप लोगों को न एक साथ इखटी मिल जाएगी पूरे महीने की जो पूरा महीना है उस पूरे महीने क खटी में पीडियेफ आपको दे दूँगा बेफिकर रही है ठीक है चलिएगा आगे चल रहे हैं दोस्तो फटाफट से आजाओ दोस्तो हाल ही में भारत के कई हिस्सों में आए चकरवात गुलाब के नाम की सिफारिस की थी तो जो चकरवात गुलाब था उसके नाम की सिफ परिस की थी पाकिस्तान ने किसने की थी पाकिस्तान ने और पाकिस्तान की जो capital है dat is Islamabad क्या है Islamabad पाकिस्तान की capital है इमरान खान हा के परधान मंत्री है और ये FATF में आप लोगों का जो है 2018 से पड़ा हुआ है FATF की ग्रे लिस्ट में किसमें FATF की ग्रे लिस्ट में 2018 से है याद रख लीजेगा दोस्तों मनुभा करने हाली में किस इस परधा में एकल चैंपियंशिप में भारत के लिए रिकॉर्ड तोड़ पदक जीते हैं तो मैंने अभी आपको बताया था कि जो हमारी जूनियर सूटिंग चैंपियंशिप आप लोगों की हुई थी जिसमें भारत ने टोटल 43 पदक जीते थे 5 पदक जीतने वाली मनुभाकर थी और मनुभाकर ने किसने शूटिंग में जीता है याद रख लीजेगा भारत नंबर 1 पे था USA नंबर 2 पर था तो यहाँ पर शूटिंग आप लोगो कोशन पूछा जा सकता है जो 30 वर्णा किस गेम से रिलेट करती है तो यह आप लोगों का आर्चरी है क्या है आर्चरी है चलिएगा अगला कोशन आप लोगों के लिए दोस्तों भारत के लिए 2021 की सिक्सा रिपोर्ट की स्थिती में तो मैंने अभी बताया था ना आप किया था ठीक है और इस रिपोर्ट को कितने बिंदू ओपर दस बिंदू ओपर मैंने थोड़े दिर पहले आपको बताया था तो कितने कारे बिंदू है दस कारे बिंदू है याद रखिएगा ठीक है चलिएगा अगला है किस राज्ये का राज्ये चुनाप स्मार्ट फोन क माध्यम के मतदान से भारत का पहले Dry Run आयोजित करने के लिए तैयार है मतलब मेरे दोस्तों ध्यान से समझेगा पहली इवोटिंग इवोटिंग मतलब online voting तो जो हमारा election commission है ध्यान से समझना जो हमारा election commission है उस election commission ने अभी एक ट्रायल किया मेरे दोस्तों क्या किया अभी ट्रायल किया और ट्रायल किसका किया इवोटिंग का औलाइन वोटिंग का मतलब फोन के माध्यय Japanese भूटिंग ठीक है तो यह आप लोगों का सबसे पहले कहांपर किया ते तेलंगाना में किया गया कहां पर तेलंगाना में किया गया तो जो आप लोगों का यी वोटिंग का ड्राइरन चलाए गया था वो तेलंगाना में जब भी हम बात करेंगे तो यहां पर एक नाम आता है शुशील चंद्रा क्या नाम आता है शुशील चंद्रा तो सुशील चं के 24 वे नंबर के चीफ एकसन कमिशनर है मतलब हमारे जो चीफ एकसन कमिशनर है मुख्य चुनाबायुकत हैं वो 24 वे हैं सुसील चंदरा है अच्छा इनके नीचे दो एकसन कमिशन होते है एक आपके कोन है मेरे दोस्तो अनुप पांडे है और एक लोगों के राजीव कुमार है तो ये दोनों इलेक्शन कमिशनर भी इनके अंडर में है याद रखेंगे ठीक है तो चीफ इलेक्शन कमिशनर का नाम कई बार पूछेंगे बताएंगे ठीक है दलित बंदू योजना बिलकुल मेरे साथी हो ये तेलंगाना की योजना है ठीक ह चलिए दोस्तों अगला कोशन है अभ्यास मालाबार किस से संबंदी थे तो जब हों मालाबार की बात करेंगे यहाँ पर तो आजाईएगा यह है मालाबार मालाबार एक्सरसाइज जब सुरू हुई थी 1992 में ठीक है तो यह USA and India की थी USA and India की थी ठीक है बीच में कुछ दिन बंद भी रही फिर 2015 आया तो USA इंडिया तो था ही था इसके अंदर आप लोगों का फिर प्लस हो गया जापान मतलब जापान 2020 पंदरा में शामिल हो गया फिर 2020 आया मेरे साथियो और 2020 में इसमें एक कंट्री ओरेड हो गई जो थी आप लोगों की Australia ठीक है और यह हमारी नेवी exercise है दोस्तों नेवी के बारे में आपने पढ़ा होगा तो जब हमने नेवी के बारे में पढ़ा था तो आर हरी कुमार जो हमारे नेवी के चीफ थे जो हमारे नेवी के चीफ थे 24 वे नंबर के उनका नाम करमवीर है 30 नवंबर तक रहने वाले हैं 30 नवंबर के बाद आर हरी कुमार जो है वो भारती सेना के 25 वे भारती नो सेना के 25 वे नंबर के एड्मिरल है नेवी की जो सबसे बड़ी पोस्ट होती है न साथियो उसको हम Admiral कहते हैं क्या कहते हैं Admiral कहते हैं याद रखेगा दोस्तों अगर हम बात करेंगे Indian Coast Guard तो Indian Coast Guard जो दिवस है वो एक फरवरी को मनाया जाता है याद रख लेंगे ठीक है चलिएगा दोस्तो सुनील छेतरी सुनील छेतरी को क्या मिला है अभी अभी खेल रतन मिला है सुनील छेतरी को क्या मिला है खेल रतन मिला है और खेल रतन जो टोटल मिला है वो दोस्तो इस बार 12 लोगों को मिला है उसमें सुनिल छेतरी भी है और आप लोगों का क्या है फुटबॉल से जुड़े हुए है याद रखेंगे ठीक है तो सुनिल छेतरी को खेल रतन मिला है खेल रतन में 25 लाक रुपे दिये जाते हैं और ये मेरे साथ यो आप लोगों का जो है किसको सुनिल छेतरी को हाली में दिया गया है अगला कोशन है किस अंतराष्टे मंच ने स्वाच और स्वास्थ पर्यावन तक पहुच को मौलिक अधिकार के रुप में माननेता दी है जैसे हम अपने fundamental rights पढ़ते हैं तो polity में जो हमारे fundamental rights हैं ठीक है जो हमारे मौलिक करतव्य हैं वो article number 12 से 35 तक हैं जिसमें सिक्षा का अधिकार रोजकार का अधिकार जीने का अधिकार खाने का अधिकार सास लेने का अधिकार पीने का अधिकार minority मतलब यह सब हमारे अधिकार दे रखे आर्टिकल नंबर 12 से 35 तो अभी मेरे दोस्तों क्या किया है जो United Nation Human Rights Council है हमारा जो United Nation मानव अधिकार परीशद है मानव अधिकार परीशद है उसने क्या कहा है कि भईया उसने clean और healthy environment मतलब साफ सुत्रा healthy environment ये आपका एक मौलिक अधिकार है क्या है ये आपका एक मौलिक अधिकार है ठीक है तो यहाँ पर आप लोगों का जो human human right council है आप लोगों का उसन नवा में है याद रख लेंगे ठीक है पीम गती सक्ती मास्टर प्लान तो मैंने आपको बताया था कि जो पीम गती सक्ती मास्टर प्लान है ये क्या है मेरे दोस्तों सुनिएगा जो पीम गती सक्ती मास्टर प्लान है तो जो भी हमारे प्रोजेक्ट है ठीक है अब जो भी ह department से relate होता है तो सबसे पहले क्या है कि जो पीम गती शक्ती master plan है उसमें आप लोगों के जो project है उनके कामों में तेजी लानी है और तेजी लाने के लिए क्या करना पड़ेगा तेजी लाने के लिए जो department है उनको आपस में connect करना पड़ेगा याद रख लीजिएगा जो डिपार्टमेंट को कनेक्ट करेंगे प्रोजेक्ट में तेजी आएंगी समय पर आप लोगों का काम होगा ठीक है तो इसके लिए कमेटी भी बनाई है गुरूप भी बनाया है जो गुरूप है वो सेक्रेटरी लेवल पे है और उसके हैड कौन है उसके ह करोड जो है वो यहाँ पर आप लोगों का प्रोजेक्ट है नविस्थापित भारतिय अंत्रिक्स इस्पा मेरे दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो देखो ध्यान से समझेगा जो हमारा इस्पा है भारतिय अंत्रिक्स संग तो देखो ध्यान से समझेगा मेरे दो प्राइवेट पार्टनर्शिप पर बहतरी करने के लिए ठीक है जो हमारी जितनी भी स्पेस एक्टिविटी है उनको सबको इसरो हैंडल करता है तो उसके उपर एक संग बना दिया है इसपा मेरे दोस्तो तो यहां पर अगर पूछा जाएगा आप सभी लोगों से तो इसके पहले अध्यक्ष कोन है तो simple है आप लोगों का जो जैन्त पाटिल है वो इसके अध्यक्षें पहले वाले ये चीज आपको ध्यान में रखनी है दोस्तो आल ही में किस राज्य को कन्या कुमारी लोंग के लिए GI टेग मिला है तो कन्या कुमारी लोंग जो GI टेग है वो तमि नाडू है तमिल नाडू में और क्या-क्या जी आई टेग है तमिल नाडू में आप लोगों का जो जी आई टेग है जहां पे आप लोगों का आता है डिंडी गुल के ताले क्या है डिंडी गुल ताले ये जी आई टेग है एक है इरोड की हल्दी इरोड की हल्दी ये भी जी जी आई टेग है ठीक है एक है मेरे दोस्तों आप लोगों का कांची पूरम साड़ी ये भी यहां का जी आई टेग है ठीक है एक मुरुगन टेंपल का पंचा मुरुगन टेंपल का तो ये सब क्या है तमिल नाडू के हैं जैसे केरल का मरियूर गुड है केरल का मरियूर हैं आंधरा प्रदेश का अर्कु वैली कॉफी है याद रखेगा चलिएगा बहुत बढ़िया ठीक है चलिएगा उसके बाद दोस्तों फिक्की ने अपने नवीनतम आर्थिक आउटलुक सर्वेक्षन में भारत की जीडीपी विकासदर कितने लगाई है तो यहां पर फिक्क स्वागत के लिए ना कहना ना पड़े कि स्वागत नहीं करेंगे फिर जहां जाओ भूरूख खुद से allerdings करें ठीक है तो सिर्फ और चांशपरई पड़ाई पर ध्यान दीजिएगा यतनी देर में आपने टाइप किया है स्वागत नहीं करोगे हमारा और इसको कॉपीपे करने में अपना टाइम जाया किया है आपने उतनी देर में मुझे फिक्की का पूरा पोस्ट मार्टम आप कर देते बहतर होता ठीक है चलिएगा बाकि आप capability हर इंसान के अंदर है तो ऐसे बनिएगा कि बस क्या है उड़ा देंगे ठीक है मदब आपके पहचान की ना आपको जरुवत ही ना पड़े ठीक है कहना ना पड़े लोगों से ओके समझगे मेरी बात चलेगा 9.1 है बिल्कुल सही आप जा रहे हो हेड़क्वाटर कहा मिलेगा न्यू डेली में नई दिल्ली में हेड़क्वाटर मिलेगा 1927 में बना था ठीक है यहाँ पर उदेशंकर इसके प्रसीडेंट है उदेशंकर इसके प्रसीडेंट है ठीक है और यहाँ पर मेरे दोस्तों फिक्की के जो डारेक्टर जर्नल है, उनका नाम है अरुन चावला, याद आ गया, ठीक है, और अगर हम बात करेंगे, आप लोगों से जो फिक्की लेडीज और्गिनाइजेशन है, उसमें हेड कौन है, उजवला, कौन है, उजवला हेड है, फि लिएगा, अगला कोश्चन है, फटा-फट से, हंजी गांधी जी की रिकमेंडेशन पे, दा कस्टीडियन ओफ ट्रस्ट ये किताब है आप लोगों की, इस किताब को लिखा है किसने रजनीश कुमार ने, ठीक है, रजनीश कुमार जो एक्स चेर्मेन आर बी आई, वो सरी, एक्स चेर्मेन एस बी आई, कौन है रजनीश कुमार, ठीक है, जो कहा के आंधरा प्रदेश के, आंधरा प्रदेश के, आंधरा प्रदेश के, आपके एकोनोमिक एडवाईजर है, आंधरा प्रदेश के एकोनोमिक एडवाईजर है, याद रख लिजेगा, ठीक है, अगला है बहुयामी गरीवी सूचकांग रिपोर्ट में किस संगठन द्वारत जारी की जाती है तो दोस्तों बहुयामी जो गरीवी सूचकांग रिपोर्ट है जब हम multi-dimensional poverty index की हम बात करते हैं तो इसको जारी करता है United Nation Development Program कौन करता है United Nation Development Program इसको जारी करता है याद रख लेना ठीक है उतना ही याद रखना है आर्थिक बिग्यान में नोबल पुरुसकार किसको मिला है तो मेरे दोस्तों एक debit card है हमारे एक हमारे जोसुआ है और एक हमारे गुईडो है तो कैसे याद रखोगे कि debit card निकाल लिया पूरे जोस में और सारा पैसा गुयो ठीक है आप कई बार कुछ समान खरीदने जाते हो तो पूरे जोस में आपने debit card को बाहर निकाला इससे शोपिंग करूँगा और फिर सारा पैसा गयो ठीक है सारा पैसा चला गया ओके तो यहाँ पर आपका आर्थिक जो economics है उसमें आपका मिला है यह चीज आपको ध्यान में रखनी है ठीक है दोस्तों गठिया day कब मनाया जाता है जब हम गठिया day के बारे में बात करते हैं तो गठिया day आप लोगों का जो है यह 12 October है मैंने बहुत बार आपको बताया है ठीक है चलिएगा दोस्तों हम मनाते हैं world postal day कब मनाते हैं world postal day 9 को मनाते हैं और national postal day जो है यह 10 को मनाते हैं यह भी बात आपको याद में रखनी है अगला कोशन आपके लिए एक फूलो का उत्सब है बथू कम्मा तो बथू कम्मा कहां का तिवार है दोस्तों अगर आपसे पूछा जाएगा बथू कम्मा कहां का है तेलंगाना का है दोस्तों अगर आ तमिल नाडू हम पॉंगल तमिल नाडू पॉंगल और यहां पे उतकल दिवस क्या है उतकल दिवस ठीक है तो उडिसा में उतकल है तमिल नाडू में पॉंगल है केरल में औरम है वीशू है तेलंगाना है यह मतलब तेलंगाना में बथू कम्मा है ठीक है चलिएगा एस्ट हमने कर लिया था किस राज़्जी की पारंपरिक डाई पेंटिड अलंगकारिक जिसे करपूर कलमारी पेंटिंग ध्यान से समझ लिजेगा मेरे दोस्तों करूरपूर करमारी पेंटिंग कहा जाता है ठीक है ये और आप लोगों की जो है कलाकुछी लकडी की नकासी को GI tag मिला है तो अगर आप से कुछ ऐसा पूछा जाएगा देको वही लिखाएगा जो आपका करूर पूर ये कलवंकारी जो पेंटिंग है आप लोगों की अगर इसके बारे में लिखाएगा तो सिर्फ और सिर्फ तमिल नाडू लगा देना ठीक है आज इस इंटरनेशनल जो एनरजी एजनसी है आप लोगों के जिसमें 26 मेंबर हैं और आठ असोसियेट मेंबर हैं आठ सैयोगी मेंबर हैं आठ सैयोगी मेंबर में भारत भी है चाइना भी है ठीक है दोस्तो तो इन्होंने भारत को अपना पूर्ण कालिक मेंबर बनाने के लिए सि प्रतिबत्ता दिखाई है दोस्तों किस देश में हमवर्ग सहर में दुनिया की पहली स्वचालत और चालक रहित सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन अगर कोई आप से पूछेगा सेल्फ टेक्सी जो सेल्फ टेक्सी है वो सबसे पहले कहां पर यूके में ठीक है लेकिन यहां पर स दर्मनी बन जाएगा ओके साथियो एलेक्जेंडर इसके लेनवर्ग यह हमने कर लिया था यह हमारे ओस्ट्रिया के हैं इसमें कोई बात नहीं पहला ही कोशन यह था आप लोगों का भारत पे के अध्यक्ष कोन बनाए गए है तो जो भारत पे है उसके अध्यक्षे रजनी भारती सिनेमा में समगर योगदान के लिए चोथा सत्यजीत रे तो जो चोथा सत्यजीत रे है पुरुसकार किसको दिया गया है तेलगू फिल्म निर्माता है तो चोथा सत्यजीत रे सत्यजीत एक सिनेमा में बहुत बड़ा नाम है और तेलगू फिल्म निर्माता है नाम है आप लोगों का बेजबाडा गोपाल कौन है बेजबाडा गोपाल इस तरह की कोश्चन्स काफी पूछे जाते हैं मार्क कर लीजिएगा ठीक है अगला है मलियालम लेखक हैं दोस्तों तो लेखक कौन से हैं मलियालम पहले मार करिएगा और पुस्तक कौन सी है मंथली रिले 20 Communist Varsangal ठीक है Monthly Relay 20 Communist Varsangal Maliyalam लेखा कहना इसलिए किताब का नाम ऐसा है नाम क्या है इनका Benjamin ठीक है इनको क्या मिला है 45 वाइलर राम वर्मा मेमोरियल साहित्य पुरुसकार तो जो 45 वाइलर राम वर्मा मेमोरियल पुरुसकार मिला है वो किसको मिला है Benjamin को मिला है मैंने किताब का नाम पढ़ते ही राइटर का नाम लगा दिया क्योंकि कोशन ये भी पूछा जा सकता है Monthly Relay 20 Communist जो वर्संगल है ये किसकी किताब है तो इसको मार्क कर लीजिएगा ठीक है चलेगा मिरत्यू डंड के खिलाफ विश्व दिवस कब मना आ जाता है तो मिरत्यू डंड के खिलाफ विश्व दिवस जो है वो 10 October है जरूर याद रखिएगा दोस्तों अगर हम बात करेंगे मिरत्यू डंड के खिलाफ जो आप लोगों का दिवस था उसका आप लोगों का अगर पूछा जाएगा तो थीम क्या थी तो उसकी थीम थी वूमेन सेंटेंस्टी टू डेथ एन इन्विजिवल रियल्टी मतलब जो डेथ पेनल्टी के अगेंस्ट डे था ये 10 October को था साथियो और 10 October को आप लोगों का वूमेन सेंटेंस्टी टू डेथ आप लोगों का एन अन्विजिवल रियल्टी ये आप लोगों की इस बार की क्या थी मेरे दोस्तो थीम थी अबोहलन बनी सद्र जिनका हाली में निधन हो गया दोस्तो किस देश के पहले राष्टपती थे तो जो अबोहल हसन मेरे दोस्तो बनी सद्र है जिनका हाली में आप लोगों का क्या है निधन हो गया था वे हैं आप लोगों के इरान के पहले राष्टपती थे किस के पहले राष्टपती थे इरान के पहले राष्टपती थे याद रख लीजेगा किर्गिस्तान की राजधानी क्या है तो बताओ किर्गिस्तान की राजधानी किसको नहीं पता है यहाँ विशेक है कुछ लोग नूर सुल्तान लगा देते हैं तो नूर सुल्तान जो है दोस्तों वो आप लोगों की किसकी कैपिटल है कजाकिस्तान की है याद रख लेना ठीक है ये आप लोगों का सेशन था इसमें कोई डाउट रहा होगा तो कमेंट बोक्स में कमेंट कर देना वहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा साथियो सेशन पसंद आया हो ये रिविजन राउंड आप लोगों के चल रहे हैं ताकि आप पुरानी चीज़ों को न भूले यहां में पिछले एक साल का रिविजन आपको करवाने वाला हूँ अक्टूबर चल रहा है अगले वीक सेप्टेंबर इसलिए हर वीक में एक चीज़ आपकी होती रहेगी डेली 30 से 45 मिनट की क्लास होती है डेली सबा 9 बजी की टाइमिंग है सुभा 7 बजी आपको डेली करंट फिर आना है ताजा ताजा के लिए वो आपका चैनल ये लिखा हुआ है डाउटनट गॉर्मेंट एक्जाम तो चलिएगा मिलेंगे फिर अगली क्लास में तब तक के लिए टाड़ा बाई बाई है टेक केर है जै हिंद है जै भारत है